राम हमारे आदर्श हैं, कृष्ण जी भी हमारे आदर्श हैं। मोदी जी, योगी जी बताएं कि क्या मोहम्मद साहब उनके आदर्श हैं कि नहीं?
मोहम्मद जी का जन्म क्या भारत में हुआ था? हम भारतीय हैं, हम भारतीय महापुरुषों को मानेंगे।
कांग्रेस पार्टी को तो इतने दिन लग गए ये डिसाइड करने में कि सोनिया जी, मल्लिकार्जुन खड़गे, मनमोहन सिंह आएंगे या नहीं आएंगे।
सब लोग आ रहे हैं, चलाइए इसको आप चला दीजिए इसको, चला दीजिए आप।
ठीक है, चला देते हैं,
मैं और सुनिए, अरे सुनिए,
अरे निकाल दिया निकाल दिया।
राहुल गांधी की रफ्तार कब बढ़ेगी मेरे भाई?
आप उसके ऐसी बात का अगर प्रयोग कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये बीजेपी के एजेंट हो सकते हैं।
जनता को एजेंट कहना बंद करो।
वो क्या है जानते हैं आप? आप
पहले जब रमजान का मौसम रहता था टोपी लगाकर वहां अफ्तारी में जाते थे, आज मजबूर हो गए हैं मंदिर में जनेऊधारी बनने के लिए।
अयोध्या को कांग्रेस पार्टी ने अब तक राजनीतिक रूप से बना दिया।
देखिए राकेश राकेश त्रिपाठी जी मौसमी तौर पर अयोध्या आते हैं, इनको ज्यादा जानकारी बारे में नहीं है। मैं अयोध्या को बता रहा हूँ आपको, पहली बात आप समझ लीजिए। अभी आपने सबसे पहले कहा कि यहाँ पर कांग्रेस नेता क्यों नहीं आते हैं, रास्ता भूल गए तो क्या? इनकी जानकारी दुरुस्त कर दूं पहले मैं। जहां अभी आप खड़े हैं इस घाट को श्रीपति मिश्र ने बनाया, जहां पर दिया जलाते हैं। ये एक बात, ये बात कर राजीव गांधी बात, राजीव गांधी ने मंदिर का ताला खुलवाया। अगर प्रभु श्री रामचंद्र जी के पवित्र मंदिर के जो वहां पर में जो स्थापित मंदिर पोता मूर्ति थी, अगर जनता की जोड़ा है तो राजीव गांधी ने जोड़ा था उसको। घर घर रामायण के माध्यम से रामायण सागर हुआ था, घर घर पहुंचाया, राजीव गांधी ने पहुंचाया। इनके सर्टिफिकेट की आवश्यकता हमको नहीं है। ये इनको कुछ इनसे पूछिए ही मत आप ज्यादा। ये कह रहे राम नाम की लूट है, राम नाम की लूट तो बीजेपी ने की है। यहाँ पर चंदा की चोरी की गई, पूरे हिंदुस्तान में चर्चा उसकी की गई। छोटे बच्चों ने गुल्लक का पैसा दान में दिया था, गुल्लक के पैसे चोरी इनके नेताओं ने की है, कोई जांच तक नहीं की गई। ये बताएं लूट कहाँ पे हुई है, ये बताएंगे हमको।
देखिए जो सवाल पूछा था वो तो जवाब दिया नहीं इन्होंने।
भाई
राजीव गांधी क्यों नहीं आए? आए क्या?
मैं खुले
आप बताओ पहले आए क्या? आप जवाब बताओ, आए क्या? राहुल गांधी आए क्या? प्रियंका वाड्रा आए क्या? सोनिया गांधी आई क्या? राजीव गांधी आए क्या? नेहरू जी आए क्या? अरे भाई अब तक दर्शन करने नहीं आए। ये कितना झूठ बोलोगे, कितना झूठ बोलोगे? अच्छा कह रहे घाट हमने बनवाया, ये कह रहे घाट हमने बनवाया। अरे घाट लगा दिया था आपने, आपने घाट बनवाया नहीं, घाट लगा दिया था। ये जो चमक है, ये जो दमक है ना, ये तो प्रभु राम की कृपा से ही है, राम भक्तों के कारण है, राम भक्तों के कारण आज ये स्थापित हुआ है।
मैं इनसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, एक सवाल
नहीं, उनको दुरुस्त कर दीजिए ना, अगर कोई आया हो तो नाम गिना दीजिए। वो
राजीव गांधी जी आए कि नहीं आए?
बताइए,
आए थे क्या? बताइए ना कब आए? अरे झूठ है, कभी नहीं आए। राजीव गांधी, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, कभी राजीव गांधी नहीं आए। ये अयोध्यावासी बैठे, ये अयोध्यावासी बताएं कि कभी राजीव गांधी नहीं आए। ये झूठ बोल रहे हैं, अरे झूठ बोल रहे हैं।
आ गए समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता। ये बहस आज हम इसलिए भी कर रहे हैं नुसरत जी क्योंकि आज ही आर जे डी के, और वो भी ऐसे वैसे नेता नहीं, शिक्षा मंत्री ने मंदिर को अंधकार का रास्ता बताया, एक कह रही है शोषण का केंद्र है। क्या आप उन दोनों बयानों पर चाहते हैं कि आर जे डी माफी मांगे? क्योंकि मुझे लगता है एक भारतीय होने के नाते आपके भी विश्वास को या फिर जो देश के बारे में आपकी सोच है उसको ये ठेस पहुंचाता होगा। किसी भी धर्म का अपमान क्या गलत नहीं है?
देखिए, पहली चीज तो हम ये ठीक कर दें कि हम समाजवादी के प्रवक्ता नहीं है, समाजवादी के समर्थक हैं और समाजवादी जी।
समर्थक के तौर पे ही बोलिए
ये हम बताना चाहते हैं जो जिसने कहा वो उसके प्रवक्ता उसकी बात करें कि माफी मांगनी चाहिए कि नहीं मांगनी चाहिए। हम तो नहीं, हम देखिए किसी के धर्म को ठेस पहुंचाना बहुत गलत चीज है।
हाँ, मतलब आप आहत नहीं हुए इससे? हाँ, बस इतना ही तो कहना था।
ये हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि किसी के धर्म को, किसी की आस्था को ठेस पहुंचाया जाए।
हम्म,
हम सबसे बड़ी चीज ये हम कहना चाहते हैं, आपके चैनल के माध्यम से हम कहना चाहते हैं कि राम हमारे आदर्श हैं, कृष्ण जी भी हमारे आदर्श हैं, अंबेडकर जी भी हमारे आदर्श हैं। हम आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहते हैं, मोदी जी, योगी जी बताएं कि क्या मोहम्मद साहब उनके आदर्श हैं कि नहीं।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने।
सवाल उन्होंने कहा ना अभी कि सब हम राम को भी मानते हैं, कृष्ण को भी आदर्श मानते हैं, क्या आप हमें किसका आदर्श मानोगे? तो हम उत्तर देना चाहते हैं, अजय आपको तो मानना ही पड़ेगा, क्योंकि हमारी भावना ही वैसी है ना, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया वसुधैव कुटुंबकम, ये भावना रखने वाले हम सनातनी, ये, ये भावना, ये अरे ये भावना रखने वाले हम सनातनी।
ये अयोध्या के हैं,
हम अयोध्या के नहीं हैं, हम आसाम के हैं, लेकिन रहते वृंदावन में हैं। अभी अयोध्या आए हैं और इसके माध्यम से हम कहना चाहेंगे पूरे समूचे विश्व के कोई भी दर्शक यदि आप यहाँ पर आना चाहते हैं अयोध्या और आपकी बैठने की कुछ भी व्यवस्था ना होना तो हम उनकी व्यवस्था करेंगे। नेपाली मंदिर के आप विभीषण कुंड आ जाओ, नेपाली मंदिर पूरी व्यवस्था हम करेंगे।
क्या बात।
उन्होंने कहा कि हम राम जी की राम जी को मानते हैं, कृष्ण जी को मानते हैं, क्या आप मोहम्मद जी को मानते हैं या नहीं मानते? तो मैं ये जानना चाहता हूं कि मोहम्मद जी का जन्म क्या भारत में हुआ था? हम भारतीय हैं, हम भारतीय महापुरुषों को मानेंगे या किसी अन्य देश के जो महापुरुष हैं उनको मानेंगे?
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
वो गुजरात से हूँ जहां से मेरे मोदी है। I am proud of Modi. हाँ, मुझे बहुत गर्व है, एक मिनट एक मिनट, मुझे बहुत गर्व है कि राम को लाने में कहीं ना कहीं मेरे मोदी जी का इतना सहयोग है। मोदी है तो सब मुमकिन है।
अब इस खुशी को शुक्ला जी, इस पर तो सबको खुश होना चाहिए। कांग्रेस पार्टी को तो इतने दिन लग गए ये डिसाइड करने में कि सोनिया जी, मल्लिकार्जुन खड़गे, मनमोहन सिंह आएंगे या नहीं आएंगे।
अभी भी तय नहीं है।
ये सब, ये सारे इस तरीके की बातें बनाई जाती हैं मीडिया के द्वारा और इनके नेताओं के द्वारा।
बता दीजिए,
आप मेरी बात सुनिए, पहले मेरी बात सुनिए।
आप कंफर्म कर दीजिए, हम अभी चला देंगे कि ये सारे लोग आ रहे हैं,
क्या चीज जिनको निमंत्रण मिला है सब लोग आ रहे हैं, सब लोग आ रहे हैं।
सारे लोग आ ठीक है, चला देते हैं,
चलाइए इसको, आप चला दीजिए इसको, चला दीजिए आप। मैं कहना
अरे ये निकाल दिए जाएंगे।
जनता आपसे कह रही है कि वो केवल हुक्म देता है सिपे सालार जो ठहरा, मैं उसकी जंग लड़ता हूँ, बस एक हथियार जो ठहरा, और तू भागम भाग की उस दौड़ में शामिल हुआ ही क्यों, मैं कैसे साथ दूं तेरा, तू कम रफ्तार जो ठहरा। राहुल गांधी की रफ्तार कब बढ़ेगी मेरे भाई?
इस बात को पूरा हिंदुस्तान जानता है कि जिसने अपने कदमों से कश्मीर से कन्याकुमारी नाप दिया है, आप उसके लिए ऐसी बात का अगर प्रयोग कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये बीजेपी के एजेंट हो सकते हैं। पूरे सुनिए, पहले पूरी बात सुन लीजिए, पूरी बात, अब फिर एक बात करते हैं इनकी, सुनिए सुनिए सुनिए, अरे सुनिए पहले आप,
चलने के लिए नहीं कर रहे हैं, जिस चाल की बात कर रहे हैं वो चाल दूसरी है।
चाल चेहरा चरित्र।
बैठिए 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 बैठिए, बोलिए बोलिए।
सुनिए सुनिए, बीजेपी के नेता सोते रात में जब ना, अरे सुनिए पहले, बीजेपी के नेता सोते हैं जब, अरे सुनिए पहले बात सुन लीजिए पहले बात, वो क्या है जानते हैं आप?
जनता को एजेंट एजेंट कहना बंद करो, जनता को एजेंट कहना बंद करो। इसीलिए तुम्हारी हालत है,
आप क्या है, आप क्या जानते हैं हम, आप क्या है मैं जानता हूं, आप जानता हूं क्या है आप, आप क्या है मैं जानता हूं।
इसीलिए हालत है तुम्हारी। अभी पचास नहीं।
मैं योगी मोदी जी के आने से क्या परिवर्तन हुआ है आप सोचिए। पहले जब रमजान का मौसम रहता था, टोपी लगाकर वहां अफ्तारी में जाते थे, आज मजबूर हो गए हैं मंदिर में जनियोधारी बनने के लिए। आज जब मजबूर हो गए मंदिर में जाने के लिए, ये परिवर्तन है, ये अयोध्या विकसित है।
अरे मैं अयोध्या से खुश नहीं होंगे आप।
भैया अगर मंदिर बन गया अयोध्या में, कांग्रेस और सबसे पूछ, पूछना है मेरा, तो क्या दिक्कत आप लोगों को हो रही है? आपके पार्टी वाले जितने इंडी गठबंधन वाले उल्टा सीधा बोल रहे हैं राम मंदिर के लिए, क्या दिक्कत है? और दूसरी चीज, अगर बीजेपी वालों ने मंदिर बनवाया है तो उनका नाम होगा। और रही बात विश्व हिंदू परिषद की, तो विश्व हिंदू परिषद ने योगदान दिया, कोठारी बंधु विश्व हिंदू परिषद से थे, उन्होंने अपना योगदान दिया, वो प्राण अपना गंवाए यहाँ पे। और तीसरी चीज है भैया, आप लोग बीजेपी नहीं, आप लोग सनातन विरोधी हैं, ये बात है, इस पे आप जवाब दीजिए हमको।
तीन सवाल इनके आए।
नुसरत जी एक बार बोलने दीजिए, आप ही के साथी हैं। वो कह रहे हैं बीजेपी विरोधी होते होते क्या सनातन विरोधी हो रहे हैं? यही मेरा पहला प्रश्न एजा यादव से भी था कि धर्म, बीजेपी का खूब आप आप पॉलिटिकल पार्टी हैं, आप उनके खिलाफ बोलेंगे ही, लेकिन धर्म के खिलाफ क्यों?
नहीं, जो धर्म के खिलाफ बोल रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। ये तो किसी के भी धर्म के खिलाफ नहीं बोलना चाहिए, हर धर्म का आदर करना चाहिए। और सच्चा हिंदुस्तानी वही है जो हर धर्म का आदर करता है, और जो किसी धर्म के बारे में बोलता है वो हिंदुस्तानी नहीं है। और दूसरी चीज हम ये कहना चाहते हैं कि कह रहे हैं भाजपा ने मंदिर बनाया, या आज तो त्रिपाठी जी घोषित कर दे कि न्यायपालिका से भाजपा ने आदेश करवाया, और नहीं तो आज ये घोषणा करें कि न्यायपालिका की वजह से ये मंदिर का निर्माण हो।
मैं अब धैर्यपूर्वक सुन लीजिएगा, धैर्यपूर्वक सुन लीजिएगा।
चलिए जवाब दीजिए मिस्टर त्रिपाठी।
आदेश न्यायपालिका का है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन न्यायपालिका में रविशंकर प्रसाद जी भारतीय जनता पार्टी के अधिवक्ता वहां जाकर के वकालत कर रहे थे प्रभु राम के पक्ष में, और कपिल सिब्बल कांग्रेस के नेता वकालत कर रहे थे बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के पक्ष में।
नहीं, मैं भी कुछ कहना चाहता हूं अंजना जी, अंजना जी मैं भी कुछ कहना चाहता हूं।
स्पष्ट है कि मंदिर किसकी ने किसने मंदिर की वकालत की।
अंजना जी,
हम अकेले राजनीतिक दल थे जिसने अपने घोषणा पत्र में, लिखत में, पढ़त में हमेशा कहा कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, और ये सवाल पूछते थे तारीख कब बताएंगे।
अंजना जी एक सेकंड, पांच सेकंड हमको दीजिए।
अब तारीख बता दी है तो अब इनको लग रहा है कि कहीं श्रेय भाजपा को ना मिल जाए, इसलिए सवाल उठाने का काम कर रहे हैं।
अंजना जी, अंजना जी पांच सेकंड, पांच सेकंड।
भारतीय जनता पार्टी श्रेय लेने का काम नहीं कर रही है, लेकिन ये जनता जानती है कि असलियत क्या है, सच क्या है, राम भक्त कौन है, किसने प्रभु राम मंदिर के मार्ग में बाधाओं को हटाने का काम किया है।
खान साहब बोलिए।
किस अयोध्या को आज आप अपना अयोध्या कह रहे हैं? ये अयोध्या नगरी संतों की नगरी थी, जिस संतों को आपने भगवा आतंकवाद का नाम दिया था, गोलियां चलवाई थी संसद में, और आज उसी को आप अपनी अयोध्या के लिए आमंत्रण मांग रहे हो। भगवा की ताकत के आगे ब्रह्मांड भी सिर झुकाता है, क्योंकि इसी भगवा को ओढ़कर सूरज भी लाली पूरे संसार को देता है।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।